अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. Viewers, हम ख़वातीन घर की सारी सफाइयाँ तो कर लेती हैं, लेकिन जब बारी आती है पंखे की तो ये अक्सर गंदे ही रह जाते हैं। मेरे घर के पंखे भी अक्सर ऐसे ही गंदे रह जाते थे क्योंकि मेरा इन तक हाथ नहीं पहुंच पाता था जो मैं इनको साफ़ करूं, या मेरे पास सीढ़ी भी नहीं होती थी। स्टूल तो होता था लेकिन मुझे डर लगा रहता था कि कहीं मैं गिर ना जाऊं इनके इनको साफ़ करने के दौरान। तो आज मैं अपने लिए भी और आप लोगों के लिए भी एक अनोखा और आसान तरीका लेकर आई हूँ। इस तरीके में मैं जामे शीरी की एक खाली बॉटल का इस्तेमाल करूँगी। ये बॉटल हर घर में मौजूद होती है, तो ये बहुत ही इजी रहेगा कि आप लोग, अगर आपके पास कोल्ड ड्रिंक की बॉटल ना हो तो आप जामे शीरी वाली बॉटल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये देखिए, एक बोतल को लेकर मैंने इसका स्टिकर रिमूव कर लिया और यहाँ से ये ना बोतल थोड़ी मजबूत होती है, तो इसलिए मैंने इसी बोतल का इंतखाब किया। तो आप लोग भी इसके इस्तेमाल से ना अपने पंखे चमका सकते हो। अब मैंने ये करना है कि इस पर मार्कर से मार्किंग कर लेनी है। इस तरह से आपने लंबाई में मार्किंग करनी है। नीचे वाली जो राउंड वाली डिज़ाइनिंग है वहाँ से स्टार्ट लेना है और ड्रॉप्स वाली डिज़ाइनिंग ऊपर जहाँ ख़त्म हो रही है वहाँ तक रोक लेना है। और 1.5 के इंच के गैप से ना आपने एक और लाइन ड्रॉ कर ली कर लेनी है और इस तरह से आपने ड्रॉ मतलब मार्किंग कर लेनी है। और इसके बैक साइड पे भी सेम यही साइज़ और ऐसे ही इतने ही गैप से आपने एक और मार्किंग कर लेनी है। तो ये कंप्लीट हो गया है। अब मैंने क्या किया है कि छुरी को गर्म करके ना इसको मैंने कट कर लेना है। आप लोग भी सेम ऐसे ही कट कर लीजिएगा। अगर आपके पास कटर मौजूद है तो आप कटर की मदद से भी कट कर सकते हो, लेकिन अगर नाइफ़ गर्म है तो आपने एहतियात से कटिंग करनी है क्योंकि ये नाइफ़ आपके हाथ पर भी लग सकती है। plastic bottle के इस हैक को इस्तेमाल करके आप अपने घंटों के काम को मिनटों में कंप्लीट कर सकते हो और मिनटों में आप अपने घर के सारे गंदे पंखों को चमका सकते हो। तो ये देखिए, यहाँ से ये कट कर लिया था। अब मैं यहाँ से इसको सीज़र की मदद से कट करूँगी। तो देखिए, इसमें आपके कोई पैसे नहीं लग रहे हैं और कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लग रहा है। बस एक दफ़ा आप लोगों ने ना इस तरह की बॉटल को कट करके बना के रख लेना है और जब भी आपके पंखे धूल मिट्टी से गंदे हो जाए तो आपने इसी बोतल को इस्तेमाल करके अपने पंखों को साफ़ कर लेना है। ये देखिए, दोनों साइडों से मैंने इस बॉटल को कट कर लिया है और इसके बाद ये देखिए शेप कुछ इस तरह की आपको मिलेगी, ये आर पार नज़र आ रहा है। तो आप लोगों ने भी सेम बिल्कुल ऐसे ही कर लेना है। और अब क्या करना है कि ऊपर की जानिब ये देखिए इस तरह से एक सर्किल ड्रॉ कर लेना है आप लोगों ने। अब इस सर्किल को भी मैं कट कर लूँगी। छुरी का इस्तेमाल करें या स्क्रू ड्राइवर को गर्म करके आप लोग इसको कट कर सकते हो या कटर की मदद से भी कर सकते हो। तो मेरे पास जो ये छुरी थी वो इजीली कट नहीं कर पा रही थी, तो मैंने स्क्रू ड्राइवर को गर्म करके उसके बाद इस सर्कल को कट किया। ये देखिए दिखने में कुछ इस तरह से है, देख लें। अब मैं क्या करूँगी, कोई भी पुराना डंडा या वाइपर का डंडा आप लोग ले सकते हो। वाइपर का जो डंडा है वो खुल भी जाता है तो उसी का इस्तेमाल कर लो आप लोग। मैंने भी ऐसे ही किया है। अब ये देखिए इस डंडे को मैंने यहाँ से गुजार के ना बाहर निकाल लिया, इस तरह से देखें।
इसके बाद क्या करना है कि आप लोगों ने सॉल्यूशन टेप ले लेना है और डंडे के बिल्कुल टॉप पर आप लोगों ने टेप को कई बार घुमा लेना है। इतना घुमा लेना है कि ये एक बैरियर की तरह बन जाएगा कि बॉटल को ये बाहर निकलने नहीं देगा। तो इस टेप को लगाने का फ़ायदा ये है कि ये चिपका रहेगा मजबूती के साथ और बॉटल भी आपकी बाहर नहीं निकलेगी। और इसी तरह से नीचे की साइड पर भी आप लोगों ने टेप को कई बार घुमा लेना है। अगर आपके पास टेप ज़्यादा ना हो तो आपने जस्ट टॉप वाली साइड पर तो घुमा लेना है। अगर नीचे वाली साइड के लिए नहीं है आपके पास टेप तो आप थोड़ा सा टेप लगाने के बाद ना नीचे कोई कपड़े की रिबन टाइप बना लो और उसको घुमाकर अच्छे से मजबूती से बांध लो ताकि बॉटल जो है ना अपनी जगह से बिल्कुल भी ना हिले। तो मैंने भी यही किया, थोड़ा सा टेप घुमाने के बाद ना मैंने एक कपड़े की रिबन यहाँ पर घुमा कर टाइटली इसको बांध लिया है। अब ये बिल्कुल भी अपनी जगह से नहीं हिल रहा। और इसके बाद आप क्या करोगे, कोई भी पुराना कपड़ा ले लो, मैंने टावल ले लिया है, अगर आपके पास कोई भी टावल है तो आप वो ले लो। और इस तरह से देखिए ऊपर की तरफ इसको लपेट के ना अंदर से इसको निकाल के फिर ऊपर लपेट के इस तरह से दो तीन दफ़ा आपने लपेट लेना है इसको ऊपर की जानिब। और इसके बाद क्या करना है आपने, ये देखिए बिल्कुल ऐसे, और साइडों से अच्छे से कवर कर लेना है, ये देखिए इस तरह से। और इसके बाद इसको भी आपने किसी रस्सी या किसी कपड़े से कपड़े से रिबन बना लें और इसको अच्छे से बांध लें। सूती या कॉटन का कपड़ा हो तो बेस्ट रहेगा ताकि पंखे की जितनी भी डस्ट हो वो इसी पर लगी रहे, नीचे ना गिरे। ये देखिए ऊपर की जानिब हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब इसके नीचे की तरफ भी हमने दूसरा टावल लेकर इसको कुछ इस तरह से लपेटना है जैसे मैं इस वीडियो में आप लोगों को दिखा रही हूँ, क्योंकि डंडे की वजह से ये बिल्कुल सीधा सीधा नहीं लपेटा जाएगा, तो आप लोगों ने इसी तरह से लपेटना है। और इसके बाद इसको भी आप लोगों ने कपड़े से रिबन बनाकर इसको टाइटली बांध लेना है। इसको ना हम तीन जगह से बांधेंगे, तो दो जगह से तो हमने यहाँ पर इसको बांध लिया है और तीसरी जगह से हम इसको डंडे की तरफ इस तरह से बांध लेंगे ताकि ये अपनी जगह पर टिका रहे और बिल्कुल भी ना हिले। तो ये देखिए हमारा फ़ैन को साफ़ करने के लिए डस्टर रेडी हो गया है। तो अब मैं लाइव pankha saaf करके बताऊंगी। देखिए पंखे के ब्लेड पर इस तरह से गुजार कर आप लोगों ने पंखे पर जितनी भी धूल मिट्टी है उसको साफ़ कर लेना है। तो ये देखिए बहुत इजीली से ये साफ़ हो रहा है और ज़्यादातर जो इसका डस्ट है ना वो इसके टावल पे ही लग रहा है, नीचे बहुत ही कम गिरेगा। तो ये बहुत ही एक अच्छा तरीका है। तो देखिए सारे परों को इस तरह से साफ़ कर लेना है, पंखे के जितने भी पर हैं तीनों को इसी तरह से साफ़ कर लेना है। और इसके बाद ना आप लोगों ने जो रह जाएगा डस्ट इस पर उसको इस तरह से साफ़ करना है जैसे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो इस तरह से ना आप अपने पंखे को इजीली साफ़ कर सकते हो और इजीली आपके पंखे से चमक जाएंगे। और देखिए ऊपर की जानिब भी मैं इसी से इसको साफ़ कर रही हूँ। तो है ना बहुत ही अमेजिंग सा आइडिया। तो इस तरह से आप लोग बना के रख लो ना तो आपके पंखे घर के बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे। जब भी थोड़ा सा भी गंदा हो, थोड़ा सा भी डस्ट लगे फ़ैन पे, तो आप इजीली अपने पंखों को साफ़ कर सकते हो। तो अब ये देखिए ये डस्ट ये सारा मैंने साफ़ कर लिया है पंखे से।
मैंने अभी एक pankha saaf करके बताया है इस टावल से। आप क्या करोगे, अगर आपको दो या तीन पंखे साफ़ करने हैं तो आप टावल को घुमा कर लपेट कर दोबारा से इसी टावल का इस्तेमाल करके दूसरे और तीसरे पंखे को भी साफ़ कर सकते हो। इस टावल को मैंने अच्छे से सर्फ के पानी में वॉश करके ना अब मैं ये सॉल्यूशन तैयार कर रही हूँ। और धुले हुए टावल को, ये धुला हुआ टावल है, इसको मैंने इसमें डिप किया ताकि इसमें ये जो डिटर्जेंट वाला जो लिक्विड बना है ये इसमें जज्ब हो जाए। और इसके बाद मैं इसको निचोड़ने के बाद ना इसको दोबारा से बॉटल पर लपेट के अच्छे से बांध लूँगी सेम पहले की तरह। अब इस गीले टावल की मदद से भी मैं पंखे को साफ़ कर लूँगी ताकि जो भी बाकी मैल पंखे पर रह गया है वो भी अच्छे से साफ़ हो जाए। अगर आपका पंखा बहुत ज़्यादा मैला है तो आप अपने सॉल्यूशन में सर्फ वाले लिक्विड में बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हो ताकि आपका पंखा पूरी तरह से चमक जाए। तो इस तरीके से देखिए आप अपने घर के सारे पंखे इजीली साफ़ कर सकते हो। देखिए किस तरह से मैंने अपना घंटों का काम मिनटों में कर लिया है और इस plastic bottle को रिसाइकल करके रीयूज़ करके और इस plastic bottle के हैक से मैंने अपने सारे पंखे साफ़ कर लिए हैं और अपने पैसे और टाइम दोनों की बचत कर ली। तो आप लोग भी अपने पैसे और टाइम की बचत कीजिए और अगर मेरी वीडियो ज़रा भी आप लोगों को फ़ायदेमंद लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।